अगर आपने ये कर लिया तो आप किसी भी तरह की पडिक्शन कर सकते हैं तो लगुपारशरी के शलोक और उनका अर्थ आपको अगर मालुम चल जाए तो उससे बढ़िया कोई चीज नहीं है जादा शलोक नहीं है चालिस के आसपास के शलोक है इतना ही शलोक आपको याद करके अगर मालुम चल जाता है तो आप सब को समझ जा, श्लोक 18 में क्या बोलते हैं, श्लोक 18 में बोला गया है, दशा स्वापी भरेद योग, प्रायशो योग कारिनो, दशा द्वीमध्य ग्रिस्त ये शुब कारिनाम, ये कहते हैं, ये कहते हैं कि अगर आपकी दो दशाएं अच्छी हों, एक पहले, एक बाद की, तो बीच की दशा, अगर असम्मंदित ग्रह की भी हो, तो भी अच्छी जाएंगे, यहां पे सोचने वाली बात है, ये क्या हुआ, देखें, ग्रह सम्मंदित का हो, ये मैंने लास वीडियो में भी आपको बताया था, ये चार तरह, चार प्रकार से ग्रह सम्मंदित हो जाएंगे, ग्रह एक दूसरे के राशी में बैठे हो, तो सम्मंदित हो जाएंगे, ग्रह एक दूसरे को पून द्रस्ती से देख रहे हो, तो सम्मंदित हो जाएंगे, एक ग्रह दूसरे ग्रह के गर में बैठा हो, और दूसरा ग्रह अपने गर को देख रहा ह लिए उखी आगा कि दो य कारक द्र निकली है अच्छी है अगर वो अच्छी रागों की है मतलब आईसे ग्रै है जिनके पीज में कोई संबंद नहीं है और उसके बाद द्रशा आती है फिर अधर वाइसे ग्रहों की जो सम्बंदित ग्रह हैं तो आपको ये समझना है तीन दशा है A, B और C A दशा वो दशा है जिसमें दोनों ग्रह सम्बंदित हैं मालिया वो अच्छी है B दशा वो दशा है जिसमें दोनों ग्रह के बीच में कोई सम्बंद नहीं है ना तो वो देखते हैं ना ये दूसरे के भाव में बैठे हैं ना ये दूसरे के दस्ती संबंद है तीसरी C, C वो दशा है जो दोनों ग्रहे संबंद रखते हैं और योगकारत है तो ये कहा गया है कि ऐसे केस में अगर पहली दशा और तीसरी दशा शुब हो तो ऐसे दशा पीछ वाली दशा जो कि असमंदित ग्रहों की है जिन ग्रहों में सम्ंद नहीं है उनकी दशा भी शुग जाती है यह कहते। नवे भाव का स्वामी है और दसवे भाव का स्वामी है ये पीछे हम लोग पढ़ चुके हैं कि एक ही ग्रहा अगर केंदर और तिकौन दोनों का स्वामी हो तो वह पून योगकारी ग्रहा बन जाता है तो शनी जो है इस कुंडली में पून योगकारी ग्रहा है तो शनी में शनी की दशा तो जाहिर है शुब जाएगी उसमें कोई बात नहीं है अब आते हैं शनी में शुक्र की दशा शनी में बुद क्या है इस कुनली में बुद इस कुनली में पंचमेश है और जित्येश सेकंड भाव का स्वामी है और पंचम भाव का स्वामी है शुब है इस कुन छोड़ दिजिए इसको अभी आभ देखेए शनी में शुक्र की दिशा। अब शुक्र की दिशा आगर आती है तो क्या होता शुक्र क्या है इस कुंद्लि में इस कुली में शुभ है तो इसका मतलब और शुक्र और शनी ये देखिए शुक्र बैठा है चौते भाव में शनी बैठा है दस्वे भाव में दोनों के बीज़े संबंद है तो ये दिशा शुख जाएगी अब क्या हुआ कि इससे पहले थी शनी में बुद्ध की दशा औ दो दशाएं ऐसी हुई शनी में बुद्ध जो की संबंद नहीं रखते हैं एक उससे पहले ही एक उससे बारी है तो ऐसे में सहनी में बुद्ध की दशा भी योक्कारी होगी बलही दोनों ग्रह के बीच में कोई संबंद ना हो ये ही शलोक अठारा बताता है जो कि बहुत तो आशा करता हूँ ये स्लोंक आपको समझ माया होगा अठारा प्रणाम देती है अगर उसके अगे और पीछे तोणों भरे ढूं start कर गोई इसमें पीड़ाज सुगार्णृ करने वाप मैं उसका दिरेंगी वहुआश्करूंगा हुआ करेंगे रहा वह भी लोग शुरू करना जा रहा है जिसमें भी जो भी इन्ट्रस्टेड हो वो अपना नमंगर रहा सकता है घन्यवाद जया शिक करेंगे